नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सुमित्रानंदन पंत जी का परिवर्तन। परिवर्तन जीवन का शाश्वत नियम है। सुमित्रानंदन पंत आपको बताना चाहते हैं कि परिवर्तन कभी न रुकने वाली प्रक्रिया है, चलती ही रहती है, बराबर होता ही रहता है। तो आज इस कविता के माध्यम से हम आपको जीवन के समस्त परिवर्तनों के बारे में बताएंगे। कहाँ आज वह पूर्ण पुरातन वह सुवर्ण का काल, भूतियों का दिगंत छवि जाल, ज्योति चुंबित जगती का भाल। राशि राशि विकसित वसुधा का वह यौवन विस्तार, स्वर्ग की सुषमा जब साभार धरा पर करती थी अभिसार। प्रसूनों के शाश्वत सिंगार, स्वर्ण भृंगों के गंध बिहार, गूंज उठते थे बारंबार सृष्टि के प्रथमोद्गार। नग्न सुंदरता थी सुकुमार, रिद्धियों सिद्धि अपार, अये विश्व का स्वर्ण स्वप्न संस्कृति का प्रथम प्रभात। कहाँ वह सत्य वेद विख्यात, दुरित दुख दैन्य न थे जब गात, अपरिचित जरा मरण भूप्रात। पंत जी, सबसे पहले संदर्भ इसका देख लीजिए कि प्रस्तुत पद्यांश प्रकृति के सुकुमार सुकोमल कवि सुमित्रानंदन पंत द्वारा रचित कविता संग्रह पल्लव से हमारी पाठ्यपुस्तक काव्यांजलि में संकलित परिवर्तन नामक कविता से उद्धृत है। प्रसंग क्या है कि इन पंक्तियों में कवि ने देश के वैभव और समृद्धि से परिपूर्ण प्राचीन वातावरण और प्राचीन युग का स्मरण और वर्णन किया है। परिवर्तन की निरंतर गतिशीलता की ओर संकेत करते हुए कवि ने बताया है कि समय के अनुसार क्या-क्या बदलता है, समय के अनुसार क्या-क्या समाप्त होता है, समय के अनुसार क्या-क्या यह धरती खोती है। भौगोलिक, ऐतिहासिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, राजनीतिक क्षेत्र में क्रांति होती है, परिवर्तन होते ही रहते हैं। तो उसी का वर्णन यहाँ किया है पंत जी ने। पंत जी कहते हैं कि कहाँ आज वह पूर्ण पुरातन वह सुवर्ण का काल। कहाँ आज वह पूर्ण पुरातन, आज वह पूर्ण पुरातन नहीं है, आज प्राचीनता नहीं है, आज आधुनिकता का दौर है। वह स्वर्ण काल नहीं है जो स्वर्ण काल कहा जाता था, वो नहीं है। भूतियों का दिगंत छविजाल, भूतियों मतलब ऐश्वर्य, धनों, धनों का जो दिगंत, दिशाओं का अंत, अर्थात दिगंत छविजाल था। छविजाल मतलब सुंदरता, चारों दिशाओं में ऐश्वर्य और समृद्धि बिछी हुई थी। ज्योति चुंबित जगती का भाल, ज्योति चुंबित मतलब प्रकाश से संस्पर्शित या जगमगाता हुआ, ज्योति चुंबित जगती का भाल, जगती माने संसार का, हमारे संसार का जो भाल माने मस्तक था वो ज्योति चुंबित था, प्रकाशमान था, जाजुल्यमान था, संसार में विख्यात था। राशि राशि विकसित वसुधा पर वह यौवन विस्तार।
स्वर्ग की सुषमा जब साभार धरा पर करती थी अभिसार प्रसूनों के शाश्वत श्रृंगार स्वर्ण भृंगों के गंध विहार। वो कहते हैं कि चारों ओर ज्ञान का आलोक छाया रहता था। भारत का मस्तक ज्ञान की ज्योति किससे जगमगाता रहता था, ज्योति चुंबित जगती का बाल, और राशि राशि विकसित वसुधा का वह यौवन विस्तार। राशि राशि विकसित वसुधा का वह यौवन विस्तार, अर्थात उस युग की सुषमा देखकर ऐसा प्रतीत होता था मानो स्वर्ग की सुंदरता ही धरती पर आभार स्वीकार कर प्रेम क्रीड़ा करने के लिए धरती पर उतर आई हो। धरा पर करती थी अभिसार। अभिसार का मतलब होता मिलन, केली क्रीड़ा। प्रसूनों के शाश्वत, प्रसूनों के शाश्वत, प्रसून माने पुष्प, पुष्पों के शाश्वत माने निरंतर श्रृंगार होते रहते थे। स्वर्ण भंगों के ग्रंथ विहार और स्वर्ण भृंग अर्थात सुनहले भ्रमरे, जो सुनहले भ्रमर थे वो आ आकर के स्वर्ण भृंगों के गंध विहार, जो सुनहले भंवरे थे जिनकी गंध से मतवाले हो उठते थे, ऐसे पुष्प यहाँ खिलते थे, गूंज उठते थे बारंबार सृष्टि के प्रथमोद्गार। जब सुनहले भंवरे उन पुष्पों पर मंडराते थे, गूंजते थे, भंवरों की गुंजार ऐसी लगती थी मानो सृष्टि अपने हृदय के प्रथम उद्गार को व्यक्त कर रही हो, प्रथम नवीनता को व्यक्त कर रही हो। तो उस समय ऐसा लग रहा था, उस समय ऐसा लग रहा था चारों ओर छाया हुआ उन्मुक्त सौंदर्य सुकुमार था। नग्न सुंदरता, उन नग्न माने उन्मुक्त, यानी कि बिल्कुल मुक्त सुंदरता सुकुमार थी। रिद्धि और सिद्धि अपार, उस समय संसार में रिद्धियाँ सिद्धियाँ अपार रिद्धियाँ सिद्धियाँ भरी हुई थी। अये विश्व का स्वर्ण स्वप्न संसद का प्रथम प्रभात। वो कहता है अरे युग के विश्व के स्वर्णिम स्वप्न के समान मनोरम और सृष्टि का प्रथम प्रभात आया था। कहाँ वह सत्य वेद विख्यात, वो सत्य कहाँ है, कहाँ वह सत्य वेद विख्यात, वह जीवन का वह सत्य, जीवन को सहजता के साथ स्वीकार करने उपदेश देने वाले विश्वविख्यात वेद कहाँ लुप्त हो गए, कहाँ वह सत्य वेद विख्यात, वह वेद वह सत्य कहाँ पर जाकर के कहाँ पर समाप्त हो गए। और आ, समय वो था कि दुरित दुख दैन्य न थे जब ज्ञात, अपरिचित जरा मरण भ्रूपात। यानी उस समय वो युग ऐसा था जब मानव को दुरित दुख दैन्य अर्थात दुख दीनता पाप, दुरित माने पाप होता है, पाप दुख और दैन्यता कुछ भी ज्ञात नहीं था, यानी उससे अपरिचित था। और वृद्धावस्था, मरणावस्था और भ्रूपात अर्थात भ्रूपात का मतलब ये होता है भवों का गिरना, यानी कि अब उससे मनुष्य अपरिचित था, वह मतलब मृत्यु की विभीषिकाओं से, मृत्यु के डरों से पूर्णतः अपरिचित था मनुष्य। चलिए अगली पंक्तियां देखते हैं। हाय सब मिथ्या बात, हाय सब मिथ्या बात, आज तो सौरभ का मधुमास, शिशिर में भरता सूनी सांस, वही मधुरित की गुंजित डाल, झुकी थी जो यौवन के भार, अकिंचनता में निज तत्काल, सिहर उठती जीवन है भार।
कहने का तात्पर्य है कि हाय सब मिथ्या बात। अब कभी प्रश्न ये कहता है आ, मतलब हाय सारी महत्ता सारी सत्यता का चित्र प्रस्तुत करते हुए कभी प्राचीन स्वर्णिम युग का चित्रण करता है और इसके पश्चात जब वर्तमान युग की ओर वो दृष्टि डालता है तो उसको क्या लगता है, हाय सब मिथ्या बात। कभी कहता है कि अतीत के सब दृश्य झूठे थे, हाय सब मिथ्या बात, वो सारी बातें मिथ्या थी जो पहले थी। आज तो सौरभ का मधुमास शिशिर में भरता सूनी सांस। आज की स्थिति देखकर यह विश्वास नहीं होता कि मानव इतना सुखी और संतुष्ट रहा होगा। मतलब प्राचीन काल स्वर्ण काल था, सिद्धियां सिद्धियां अपार भरी थीं, वेदों के उपदेश गूंजा करते थे, लेकिन आज तो सौरभ का मधुमास शिशिर में भरता सूनी सांस। सौरभ का मधुमास, वसंत का जो मधुमास है, सौरभ माने वसंत होता है, उसका मधुमास जो वसंत का मधुमास है, वसंत शिशिर ऋतु में परिवर्तित होकर निर्जनता में गहरी साँसें भर रहा। अर्थात वसंत के समान जो सुखद जीवन शिशिर के समान सूने दुखी जीवन में बदल गया। जो वसंत शिशिर में भरता, सौरभ का मधुमास जो था, अर्थात जो वसंत का काल था, आज वो क्या हो गया है, शिशिर के समान सूना और दुखी जीवन यानी पतझर हो गया है। वही मधुरित की गुंजित, मधुरित की गुंजित डाल, वसंत ऋतु में भंवरों के समूह से गुंजायमान वृक्षों की शाखाएँ, वही मधुरितु। मधुरितु माने वसंत की ऋतु में गुंजित डाल, भंवरों से गुनगुन करती, भंवरों से गुंजायमान डाल झुकी थी जो यौवन के भार, जो अपनी युवावस्था में झुक गई थी, जो इतने फल फूल आने के कारण झुक गई थी। अकिंचनता में निज तत्काल सिहर उठती जीवन है भार। तो अकिंचनता और फिर अकिंचनता मतलब निर्धनता को देख करके, वो डाल अपनी निर्धनता को देख करके सिहर उठती है और सोचने लगती है कि जीवन अब भार बन गया है। कहने का तात्पर्य यही है कि समय परिवर्तनशील है। आज जो नदी वर्षाकालीन तीव्रता को प्रकट कर रही है, वही कभी सूख जाती है। कभी जब हम अमीर हुआ करते थे, आज निर्धन हो जाते हैं। आगे देखते हैं, आज पावस के नद उद्गार, काल के बनते चिन्ह कराल, प्रात का सोने का संसार, जला देती संध्या सी ज्वाल, अखिल यौवन के रंग उभार, हड्डियों के हिलते कंकाल, कचों के चिकने काले व्याल, केचुली कांस सिवार, गूंजते हैं सबके दिन चार, सभी फिर हाहाकार, सभी फिर हाहाकार, गूंजते हैं सबके दिन चार, सभी फिर हाहाकार। फिर वो कहते हैं आज पावस के, पावस नद के उद्गार, आज जो नदी है, आज जो नदी है नदी पावस की नदी है। पावस माने वर्षा काल की जो नदी है, काल के बनते चिन्ह कराल, फिर उनमें जब काल के कराल चिन्ह बन जाते हैं, अर्थात जब काल उनको समाप्त कर देता है तो वही नदियां सूख जाती हैं। प्रातः को सोने का संसार जला देती संध्या की जाल। जब प्रातः सोने का संसार खिलता है, सोने का संसार प्रातः काल होता है, जब वो उसकी बूंदें पृथ्वी पर चमकती हैं तो जब सूर्य की किरणें सुनहरी पड़ती हैं तो ऐसा लगता है कि सारा संसार ही स्वर्ण जैसा हो गया है। परंतु जब संध्या आ जाती है, अपनी लालिमा युक्त संध्या जब आती है तो ऐसा लगता है सारा संसार जल गया है, सारा स्वर्ण जैसा संसार समाप्त हो गया है। अखिल यौवन के रंग उभार, हड्डियों के हिलते कंकाल। हमने कभी अखिल माने संपूर्ण यौवन के रंगों के उभार देखे हैं, कभी संपूर्ण यौवन के रंगों के उभार देखे हैं हमने, और हड्डियों के हिलते कंकाल। और हमने आज क्या देखा? हम आज हड्डियों के हिलते हुए कंकाल देख रहे हैं, अर्थात हम वृद्धावस्था को प्राप्त हो गए हैं। कचों के चिकने काले व्याल, काले व्याल माने व्याल माने सर्प होता है, और कचों माने कच माने होता है केश यानी बाल, बालों के काले सर्पों जैसे काले काले सर्प, काले बाल, चिकने काले बाल हमारे पहले थे, सर्प जैसे थे, केंचुली कांस सिवार, लेकिन आज कैसे हो गए हैं, एकदम केंचुल हो गए हैं, सिवार काई वाली घास के समान हो गए हैं, बिल्कुल व्यर्थ सब कुछ लगने लगा है। गूंजते हैं सबके दिन चार, सभी फिर हाहाकार। संसार में जीवन में, संसार में सभी के जीवन में चार दिन की चांदनी आती है और फिर उसके बाद भयानक हाहाकार भर जाता है। यानी जो लंबे घुंघराले काले बाल थे, सर्प की केंचुली के समान मलिन कांस के फूलों के समान सफेद और काई के समान उलझे हुए आज दिखाई दे रहे हैं। इस प्रकार संसार में सभी के पास जवानी आती है, सभी के पास वृद्धावस्थाएं आती हैं और सभी के पास मृत्यु भी एक दिन आ जाया करती है।